हेलो दोस्तों, Bharat updates चैनल में आपका स्वागत है। और दोस्तों आज है 8 दिसंबर 2022 और आज की 12 इंपॉर्टेंट अपडेट्स आप सभी के लिए लेकर यहाँ पर आ चुका हूँ। चलिए दोस्तों फिर शुरू करते हैं पहले अपडेट के साथ। तो ये सभी अपडेट्स यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे आज की इस वीडियो में। चलिए दोस्तों ये रही पहले अपडेट। हिमाचल में बात करें 408 पर्सन यहाँ पे टेस्टेड हुए हैं। पिछले कल की ये बात हो रही है, स्टेटस कल का ये ओके। उसमें से दो की पॉजिटिव रिपोर्ट आई है और पांच रिकवर यानी कि ठीक हुए हैं, एक पेशेंट डिस्चार्ज हुआ है। टोटल एक्टिव केसेस की बात करें तो सत्रह यानी कि सेवनटीन एक्टिव केसेस हैं पूरे हिमाचल में। तो ये अभी तक की लेटेस्ट अपडेट है दोस्तों कोविड नाइन्टीन की। ओके चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, हिमाचल में रिवाज बदलेगा या राज, विधानसभा चुनाव के नतीजे आज। तो आप सभी कमेंट करके बताना क्या होगा आज, ठीक है। फिर देखते हैं आपकी बात होती है ये किसकी बात होती है। ओके चलिए तो आठ बजे सुबह शुरू होगी मतगणना, बारह बजे के बाद रुझानों से साफ होने लगेगी स्थिति। हिमाचल प्रदेश में पाँच साल बाद सरकार बदलने का रिवाज बदलेगा या फिर राज बदलेगा, यह वीरवार को मतगणना से तय हो जाएगा। विधानसभा चुनाव के नतीजे वीरवार आठ दिसंबर यानी कि आज आएंगे। मतगणना सुबह आठ बजे जो है शुरू होगी, दोपहर बारह बजे के बाद रुझानों की स्थिति साफ होती जाएगी। मतगणना से चुनाव लड़ने वाले चार सौ बारह प्रत्याशियों के भविष्य का फैसला होगा। मतगणना के लिए सुरक्षा के कड़े प्रबंध जो है किए गए हैं। कुछ मतगणना केंद्रों के बाहर सुरक्षा बल ड्रोन का इस्तेमाल भी करेंगे। राज्य की चौदहवीं विधानसभा के लिए बारह नवंबर को मतदान हुआ था और ये यहाँ पे जो है मतदान हुए थे। ओके और यहाँ पे इसके बाद जो है पहले मतपत्रों की गिनती की जाएगी और इसके बाद ईवीएम के वोट गिनेंगे। साथ ही बीवीपी वीवीपैट की पर्चियों की जांच चुनाव पर्यवेक्षकों की निगरानी में होगी। सात हज़ार आठ सौ इक्यासी मतदान केंद्रों पर हुआ है मतदान और मतगणना से पहले प्रदेश की सीमाएं सील, आज रहेगा ड्राई डे। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है, ये आप इधर देख सकते हो। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही, डीएलएड री अपीयर परीक्षा के पुनर्मूल्यांकन का परिणाम घोषित। तो दोस्तों यहाँ पे हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने जुलाई 2022 में संचालित की गई डीएलएड भाग एक व भाग दो की री अपीयर परीक्षा पुनर्मूल्यांकन व पुनर्निरीक्षण का परिणाम घोषित बुधवार को कर दिया है। प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड सचिव डॉक्टर मधु चौधरी ने बताया कि यह परीक्षा परिणाम शिक्षा बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध करवा दिया गया है और उन्होंने बताया कि अभ्यर्थी अधिक जानकारी के लिए पुनर्मूल्यांकन शाखा के दूरभाष नंबर व पुनर्निरीक्षण के लिए इस नंबर के ऊपर जो है संपर्क कर सकते हैं। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। अग्निवीर सेना भर्ती क्लर्क का परिणाम घोषित। अग्निवीर सेना भर्ती क्लर्क की लिखित परीक्षा का परिणाम जो है दोस्तों घोषित हो चुका है और इसका परिणाम सेना की आधिकारिक वेबसाइट पर अपलोड कर दिया गया है। सेना की वेबसाइट पर परिणाम देख देख सकते हैं। सेना भर्ती कार्यालय ने चयनित अभ्यर्थियों से अपने मूल प्रमाण पत्र 10 दिसंबर तक जमा करवाने के लिए कहा है। चयनित उम्मीदवार जो है अपने मूल प्रमाण पत्र सेना भर्ती कार्यालय में 10 दिसंबर तक जमा करवा दें। और अग्निवीर सेना की इस भर्ती में जिला कांगड़ा व चंबा के युवाओं ने भाग लिया था। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। दलाई लामा को मिले नोबेल पुरस्कार की याद में मनाया जाएगा हिमालयन उत्सव। तो कांगड़ा पेंटिंग पर लाइव वर्कशॉप और स्थानीय उत्पादों के स्टॉल होंगे आकर्षण। 10-11 दिसंबर को मैक्लोडगंज में होने वाले उत्सव में पेश किए जाएंगे लोक नृत्य। तो तिब्बती आध्यात्मिक गुरु दलाई लामा को जो है यहाँ पे विश्व शांति के लिए मिले नोबेल पुरस्कार की वर्षगांठ के रूप में मैक्लोडगंज में हिमालयन उत्सव मनाया जाएगा। Tibetan institute of performing art के सभागार में 10 और 11 दिसंबर को इसका आयोजन किया जाएगा। भारत तिब्बत मैत्री संघ के प्रयासों से हो रहे इस उत्सव में भारत और तिब्बत के सांस्कृतिक समूहों की तरफ से लोक नृत्य प्रस्तुत किए जाएंगे। वहीं कांगड़ा पेंटिंग पर लाइव वर्कशॉप इस कार्यक्रम का विशेष आकर्षण होगी। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है। चलिए नेक्स्ट अपडेट ये रही। आयोग ने घोषित किए दो छंटनी परीक्षाओं के परिणाम। बात हो रही है दोस्तों यहाँ पे इसकी HPSSC हमीरपुर की। तो यहाँ पे इनकी तरफ से दो पोस्ट कोड के रिजल्ट डिक्लेयर किए गए हैं। एक है आपका पोस्ट कोड 973 बिजली बोर्ड में इलेक्ट्रीशियन के 112 पदों के लिए भरने के लिए जो है परीक्षा का आयोजन किया गया था, तो इसका रिजल्ट भी डिक्लेयर हुआ है। और यहाँ पे देखें तो दूसरा पोस्ट कोड है आपका 1002, ये है सचिव के, सचिव का एक पद भरने के लिए 8 अक्टूबर को परीक्षा हुई थी और इसका भी रिजल्ट जो है यहाँ पे आ चुका है। ओके, बाकी अभी इनकी 31 दिसंबर 2022 को होने वाली दस्तावेजों की सत्यापन प्रक्रिया के लिए किया गया है। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। शिमला से कुल्लू धर्मशाला के लिए कल से उड़ेगा जहाज़। एलायंस एयर ने की, किया नए हवाई अड्डों का किराया और शेड्यूल तय। दिल्ली से शिमला के बीच रोज़ है उड़ान, प्रति सीट पाँच हज़ार एक सौ अठतीस रुपये लगेगा किराया, अभी कोई उपतान नहीं मिलेगा। तो प्रदेश में नई हवाई उड़ानों का किराया और शेड्यूल तय कर दिया गया है। शिमला से कुल्लू और धर्मशाला के लिए 9 दिसंबर से नई फ्लाइट शुरू कर की जाएगी। एलायंस एयर के मार्केटिंग अधिकारी यशवर्धन ने जानकारी देते हुए कहा कि हिमाचल में हवाई जहाज हवाई उड़ानों का किराया और शेड्यूल तय कर दिया गया है। शिमला से कुल्लू और धर्मशाला के लिए 9 दिसंबर से नई फ्लाइट शुरू होगी और शिमला से धर्मशाला के लिए सुबह सात चालीस पर उड़ान होगी और साढ़े आठ बजे धर्मशाला पहुंचेगी। इसी तरह धर्मशाला से सुबह आठ पचास पे जो है फ्लाइट होगी और नौ चालीस पर शिमला पहुंचेगी। यह हवाई सेवा ए टी आर बयालीस सिक्स हंड्रेड हवाई जहाज़ से प्रदान की जा रही है। तो ये दोस्तों यहाँ पे अपडेट है और पाँच हज़ार एक सौ अठतीस इसका जो है किराया यहाँ पे रहेगा। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। मॉपअप राउंड की प्रोविजनल सूची में एक हज़ार आठ सौ अट्ठासी नाम शामिल। अटल विश्वविद्यालय ने जारी की M B B S B D S की प्रोविजनल मेरिट सूची। तो यहाँ पे जो है इनकी जो है मेरिट सूची जो है मेरिट लिस्ट जो है जारी कर दी गई है अटल विश्वविद्यालय की तरफ से। तो ये आप इधर देख ही सकते हो, बी डी एस की एक सौ सोलह सीटें ही भरने के लिए जारी की गई हैं। ओके, ग्यारह और तेरह दिसंबर को प्रोविजनल और फाइनल सीटों का आवंटन यहाँ पे किया जाएगा। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट ये रही। दिल्ली जाएंगी बी एस सिक्स बसें, पुरानी भेजेंगे चंडीगढ़ हरिद्वार। दिल्ली में बी एस फोर वाहनों के प्रवेश पर रोक, बढ़ते प्रदूषण के चलते दिल्ली सरकार ने लगाया है प्रतिबंध। तो शिमला से दिल्ली के लिए H R T C B S six Volvo और सामान्य बसों का संचालन करेगा। दिल्ली में बढ़ते प्रदूषण के मद्देनजर दिल्ली सरकार ने बी एस फोर डीजल वाहनों के प्रदेश प्रदेश प्रवेश पर जो है रोक लगा दी है। तो अभी यहाँ पे बी एस सिक्स बसें जो है यहाँ पे भेजी जाएंगी दिल्ली के लिए। तेईस रूटों पर संचालन करता है एच आर टी सी रोजाना। इनमें आठ वोल्वो, तीन हिमधारा ए सी, दो हिम गौरव ए सी और दस सामान्य बसें शामिल हैं। इतनी ही बसें दिल्ली से शिमला भी आती हैं। तो अब जो है यहाँ पे बी एस सिक्स बसें भेजी जाएंगी और साधारण बसें खरीदी हैं तो वो यहाँ पे दिल्ली के रूट के लिए भेजी जाएंगी। ओके दोस्तों, अभी बात कर लेते हैं हम यहाँ पे एक H P TET. H P TET का दोस्तों एडमिट कार्ड कल आ चुका था, मैंने आपको सुबह ही बता दिया था और दोपहर तक मैंने शायद वीडियो उसकी डाल भी दी थी। तो उसका कईयों के जो है एडमिट कार्ड नहीं निकल रहे हैं। तो दोस्तों आपको बता दूं कि हो सकता है कुछ टेक्निकल इशू वहाँ पे हो, है ना, क्योंकि जब मैंने वीडियो अपलोड की थी तब तो निकल रहे थे, उसके बाद नहीं निकले, वो शाम तक नहीं निकल रहे थे। बट आज आप ट्राई करना, आज हो सकता है आज निकल जाएँ, अभी ट्राई करना, ठीक है। तो हो सकता है कि अभी आपके एडमिट कार्ड निकल जाए। अगर नहीं निकले तो निकलेंगे तो डरने की ज़रूरत नहीं है, वो निकल जाएंगे आपके बाद में, ठीक है। आप कभी भी उसको उसका प्रिंट करवा सकते हो। हो सकता है वेबसाइट में कोई दिक्कत आ गई हो, है ना, उसकी वजह से आपके एडमिट कार्ड ना निकल रहे हों। दूसरा, J O I T post code nine नौ सौ पैंसठ के भी एडमिट कार्ड आउट हो चुके हैं, तो वो भी आप अपना निकलवा सकते हो, ठीक है, प्रिंट उसका करवा सकते हो। ओके, तो अभी हम यहाँ पे देख लेते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अपडेट दोस्तों ये रही आ, क्या फैसला यहाँ पे लिया है। तो जो यूजी का ख़राब रिजल्ट आया था, 2000 उत्तर पुस्तिकाओं का तीसरा परीक्षक भी करेगा मूल्यांकन। तो तीसरा भी तीसरी बार फिर अब इनका मूल्यांकन किया जाएगा। स्नातक डिग्री कोर्स का खराब परीक्षा परिणाम एक सप्ताह में पूरी होगी प्रक्रिया। दो चरणों में जांची जा चुकी है तैंतीस सौ पुस्तिकाएँ, 2000 के मूल्यांकन में आया ज़्यादा अंतर। तो यहाँ पहले कहा गया था अगर कि दोबारा से चेक करवाया जाएगा, अगर ज़्यादा अंतर आता है तो फिर से इसको चेक करवाया जाएगा। तो यही यहाँ पे करा जा रहा है दोस्तों।
यहाँ पे तैंतीस सौ उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन किया गया था पहले चरण में, पहले दो चरणों में, और करीब 2000 उत्तर पुस्तिकाओं में दो चरणों में हुए मूल्यांकन में अंकों में ज़्यादा अंतर रहा है। इसलिए अब इनका तीसरा मूल्य परीक्षक मूल्यांकन करेगा और बुधवार को जांच कमेटी अध्यक्ष अधिष्ठाता अध्यक्ष को चंदेल की अध्यक्षता में हुई बैठक और इसमें निर्णय लिया गया कि जिन उत्तर पुस्तिकाओं में पहले किए मूल्यांकन और दूसरी बार किए मूल्यांकन में पाए गए अंकों में अधिक अंतर पाया गया है, उनका तीसरे परीक्षक से मूल्यांकन करवाया जाएगा। इसके लिए एक सप्ताह की समय अवधि निर्धारित की गई है। कमेटी तीसरे मूल्यांकन के किए जाने वाले अंकों को देखकर बहुत खराब परिणाम वाले विषयों का पता लगाएगी। इसके बाद खराब परिणाम के मूल कारणों का भी कमेटी पता करेगी। अब तक कमेटी ने ऑन स्क्रीन मूल्यांकन और ईआरपी सिस्टम के तहत मार्क्स अपलोड करने की भी जांच की है। तो अभी यहाँ पे फिर से जांच करेंगे तीसरी बार और खराब परिणाम को लेकर विद्यार्थियों की ओर से लगाए गए आरोपों और असल कारणों का पता लगाने के लिए बाद ही कमेटी रिपोर्ट तैयार कर प्रशासन को भेजेगी और उसे तय होगा कि विश्वविद्यालय फेल हुए यूजी प्रथम वर्ष के छात्रों को राहत देगा या नहीं देगा। ठीक है, तो ये यहाँ पे दोस्तों अपडेट है। यहाँ पे दोबारा से अब मूल्यांकन किया जाएगा तीसरी बार और उसमें देखा जाएगा कि कितना अंतर आता है, जो मार्क्स मिले हैं उसमें ज़्यादा अंतर आता है या कम अंतर आता है। अगर ज़्यादा अंतर आता है तो फिर उसके बाद वो रिपोर्ट भेजेगी, उसके बाद देखेंगे कि आपको राहत देनी है जो उनका रिजल्ट ख़राब है या नहीं देनी है। ठीक है, तो ये यहाँ पे कल की मीटिंग में हुआ है, क्योंकि जो पिछली उन्होंने मूल्यांकन किया उसमें ज़्यादा अंतर यहाँ पे मिला है मार्क्स में। ओके, तो अभी देखेंगे, अभी इसमें कहा कि एक सप्ताह और लग जाएगा इसमें इसको पूरा होने के लिए। बाकी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। Thank you.